नमस्कार दोस्तों, वर्ल्ड कप 2023 का महामुकाबला भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला जा रहा है। यह मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जा रहा है, जिस मुकाबले में भारतीय कप्तान rohitsharma ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो टीम इंडिया सेमीफाइनल मुकाबले को जीतकर फाइनल में प्रवेश करे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, आज की इस शानदार वीडियो की शुरुआत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें टीम इंडिया वर्ल्ड कप 2023 के पहले सेमीफाइनल के लिए पूरी तरह से तैयार है। कप्तान rohitsharma की अगुवाई में टीम वानखेड़े स्टेडियम में न्यूजीलैंड के खिलाफ उतरेगी। हार्दिक पांड्या के चोटिल होने के बाद टीम इंडिया पांच गेंदबाजों के साथ मैदान पर उतर रही है। वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक भारतीय गेंदबाजों ने शानदार प्रदर्शन किया है। भारतीय तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने अब तक सबसे अधिक 17 विकेट लिए हैं। जसप्रीत बुमराह का औसत सिर्फ 16 का है, वहीं उनकी इकोनॉमी 3.65 की है। अगर उनके बेस्ट प्रदर्शन की बात की जाए तो उनतालीस रन देकर चार विकेट लिए हैं। जी हां दोस्तों, हम आपको बता दें टीम इंडिया सेमीफाइनल में तीन तेज गेंदबाजों जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शमी के साथ उतर रही है। टीम इंडिया की तरफ से बतौर स्पिनर रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव खेलने के लिए पूरी तरह से फिट हैं। वहीं अगर भारतीय टीम के बल्लेबाजों की बात की जाए तो भारतीय टीम छह बल्लेबाजों के साथ उतर रही है। वर्ल्ड कप 2023 में भारतीय टीम की तरफ से विराट कोहली ने अब तक सबसे अधिक रन बनाए हैं। विराट कोहली वर्ल्ड कप 2023 में अपने खेले गए नौ मुकाबलों में दो शतक और पांच अर्धशतक के बदौलत अभी तक पाँच सौ चौरानबे रन बना चुके हैं और विराट कोहली का औसत निन्यानबे का रहा है। अगर टीम इंडिया को यह मुकाबला जीतना है तो विराट कोहली को एक लंबी पारी खेलनी होगी। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें वर्ल्ड कप 2023 में तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने पहले 10 ओवर में कमाल की गेंदबाजी की है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक खेले गए सभी मुकाबलों को मिलाकर जसप्रीत बुमराह ने पहले 10 ओवर में 228 गेंदें फेंकी हैं, जिसमें से उनकी 175 गेंदें डांट रही हैं। ऐसी ही शुरुआत टीम इंडिया को सेमीफाइनल में दिलाना चाहेंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें न्यूजीलैंड के तेज गेंदबाज टिम साउथी विराट कोहली को छह बार आउट कर चुके हैं। हालांकि इस दौरान कोहली ने 101 के स्ट्राइक रेट से 205 रन बनाए हैं। ऐसे में दोनों खिलाड़ियों के बीच रोचक जंग देखने को मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें भारतीय टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करने के लिए कप्तान rohitsharma के साथ शुभमन गिल बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि दोनों बल्लेबाजों ने टीम इंडिया को वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक सधी शुरुआत दी है। दोनों बल्लेबाजों ने अपने पिछले मुकाबले में नीदरलैंड के खिलाफ शानदार अर्धशतक जड़ा था। टीम इंडिया की तरफ से नंबर तीन पर बल्लेबाजी के लिए विश्व के खतरनाक बल्लेबाज विराट कोहली बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे, जिन्होंने अपने प्रदर्शन से वर्ल्ड कप के सभी मुकाबलों में टीम इंडिया के लिए शानदार योगदान दिया है। विराट कोहली वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक दो शतक और पांच अर्धशतक लगा चुके हैं। वहीं भारतीय टीम की तरफ से नंबर चार पर बल्लेबाजी करने के लिए श्रेयस अय्यर बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। श्रेयस अय्यर को भारतीय टीम के मिडिल ऑर्डर की रीढ़ की हड्डी माना जाता है। श्रेयस अय्यर ने अपने पिछले मुकाबले में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए शानदार सेंचुरी जमाई थी। जी हाँ दोस्तों, वहीं नंबर पाँच पर बल्लेबाजी की बात की जाए तो नंबर पाँच पर बल्लेबाजी करने के लिए विकेट कीपर बल्लेबाज के राहुल आएंगे, जिन्होंने अपने पिछले मुकाबले में नीदरलैंड के खिलाफ तूफानी बल्लेबाजी करते हुए मात्र तिरसठ गेंदों में सौ रन बना डाले थे। भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज के राहुल के लिए वर्ल्ड कप 2023 अभी तक शानदार रहा है। के राहुल के बाद बल्लेबाजी करने के लिए T twenty star Suryakumar Yadav आएंगे। सूर्य कुमार यादव के बाद रविंद्र जडेजा अपनी बल्लेबाजी और गेंदबाजी से विरोधी टीमों के परखच्चे उड़ाते हुए नजर आने वाले हैं। रविंद्र जडेजा के बाद कुलदीप यादव अपनी गेंदबाजी का जलवा बिखेरते हुए नजर आएंगे। उसके बाद भारतीय तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शमी अपनी तेज गेंदबाजी से विरोधी टीमों के परखच्चे उड़ाते हुए नजर आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको क्या लगता है भारतीय टीम इस मुकाबले को जीत कर फाइनल का टिकट कटा पाएगी? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय लिखना मत भूलिएगा। वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद।